Hello guys, welcome back to another video of study with me. So guys, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ca foundation के बारे में, जो कि जून 24 जस्ट एक हफ्ता बचा हुआ एग्जामिनेशन में। तो भाई क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कैसे हम लास्ट वन वीक में प्रिपरेशन कर सकते हैं, कैसे रिवाइज करना चाहिए, कैसे हमें पूरा लास्ट वन वीक यूटिलाइज करना चाहिए, ईच एंड एवरीथिंग बात करने वाले इस वीडियो में। तो इसलिए चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर देना, बिकॉज ऐसी बेहतरीन सी वीडियोस लाता रहता हूँ आप लोगों चैनल पे। So guys please subscribe the channel. और ca foundation वालों ध्यान से सुनना, जून 24 से आपकी एग्जामिनेशन है, सिर्फ लास्ट का वन वीक बचा हुआ है। तो ईच एंड एवरीथिंग जो बताने वाला हूँ उसको प्लीज नोट डाउन कर लेना और उस हिसाब से करना, तो डेफिनेटली आपका एग्जाम बहुत अच्छे से आएंगे और रिजल्ट भी बहुत अच्छे से आएगा। तो प्लीज ध्यान से सुनना, ईच एंड एवरीथिंग बताने वाला हूं। देखो पहली बात आती है, सबसे पहले ना आप लोगों को आपके एग्जामिनेशन है तो उसका ना पेपर पैटर्न समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि आप एग्जैक्टली पास कैसे होते हो, icai का क्राइटेरिया क्या है पास होने का। अब देखो ध्यान से सुनना, आपके पास चार सब्जेक्ट हैं, सौ मार्क्स पर सब्जेक्ट, तो आपके हुए फोर हंड्रेड टोटल। अब भैया हमें पास कैसे होना है, देखो पास होने के लिए ना आपको सबसे पहले इसका icai का क्राइटेरिया समझना पड़ेगा। कई स्टूडेंट को क्राइटेरिया नहीं पता है कि भाई फोर्टी लाना है कि फिफ्टी लाना है कि सिक्सटी लाना है, कितने लाना है। देखो हर सब्जेक्ट में आप लोगों को ईच एंड एवरी सब्जेक्ट में आप लोगों को फोर्टी परसेंट यानी फोर्टी मार्क्स आप लोगों को स्कोर करना है। भाई अगर फोर्टी से कम ले आए तो बात ही खत्म हो गई, एक सब्जेक्ट में फोर्टी से कम आए मॉड्यूल फेल पूरा, ग्रुप फेल हो गया पूरा, पास ही नहीं हो गए फिर। तो भाई इसका मतलब यह है कि हमें हर सब्जेक्ट में फोर्टी तो एटलीस्ट लाना ही पड़ेगा। हाँ जी भाई, अगर हम सब सब्जेक्ट में फोर्टी फोर्टी ले आए तो पास हो जाएंगे? नहीं जी, तो कैसे पास होंगे फिर? दो कंडीशन होती है। पहला कंडीशन, हर सब्जेक्ट में आप लोगों को फोर्टी मार्क्स लाने होंगे, and second thing is that total मिला के एग्रीगेट मिला के फिफ्टी परसेंट लाना पड़ेगा। भाई कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हर सब्जेक्ट फोर्टी मार्क्स, ठीक है, टोटल मिला के फिफ्टी परसेंट, चार सौ का फिफ्टी परसेंट कितना हो गया दो सौ, समझ रहे हो? तो आपको हर सब्जेक्ट में फोर्टी होने चाहिए और टोटल मिला के आपके टू हंड्रेड होने चाहिए, तब जाके आप पास होगे। समझ गए? ऐसा मत करना कि भाई मेरे तो सब्जेक्ट में थर्टी आ गए और दूसरों में पचास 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 में पास हो जाऊंगा, नहीं होगे। फिर से कह रहा हूं मैं, हर सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग बनाना, ऐसा मत करना भाई मुझे मैथ्स पसंद नहीं आती मैथ्स छोड़ देता हूँ, मुझे इकोनॉमिक्स समझ में नहीं आती इकोनॉमिक्स छोड़ देता हूँ, खाली ऐसे कर लूंगा। नहीं जी, आपको हर सब्जेक्ट को इक्वल इंपॉर्टेंस देनी है और एटलीस्ट एक या दो सब्जेक्ट तो ऐसे बनाने हैं जो आपको एग्जाम्पशन देना। भाई एग्जाम्पशन किस चिड़िया का नाम है? हम तो नए नए अभी आए ट्वेल्थ में पास हो गए, एग्जाम्पशन क्या होता है? एग्जाम्पशन मतलब आपके सिक्सटी मार्क्स आते हैं ना, तो आपको एग्जाम्पशन कहा जाता है, ठीक है। उसके फायदे होते हैं, उसका मैं फायदा किसी और वीडियो में बताऊंगा। अभी हम बात करने वाले हैं लास्ट वन वीक की स्ट्रेटेजी। आप लोगों को क्राइटेरिया समझ में आ गया, फोर्टी परसेंट हर जगह में चाहिए और आपको टोटल मिला के फिफ्टी परसेंट चाहिए, मतलब दो सौ मार्क्स चाहिए। Is that clear? अब आते हैं भाई हमें रिवाइज कैसे करना है। देखो लास्ट का वन वीक बचा हुआ है, आप लोगों की प्रिपरेशन बहुत टाइम से चली रही होगी, आप लोगों ने तैयारी अच्छी से की होगी, लेकिन कभी कभी ऐसा होता है भाई हमने ये सब तो पढ़ लिया है लेकिन ऐसा लग रहा है यार ये दो चार चैप्टर रह गए हैं मेरे, ये वाला यहाँ से कर लूंगा भाई, ये वाले नए नोट्स आए हैं भाई, ये वाले टीचर ने ना ये वाले इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक दिए हैं भाई, ये तो मैंने करे ही नहीं है, मैं वो टेंशन में हूँ। बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। जो आपने पढ़ रखा है ना ऑलरेडी लास्ट की वन में, उसको ही नंबर ऑफ रिविजन देना ज्यादा। कोई भी न्यू कंटेंट मत लाना अपने हाथ में, कोई न्यू आप बुक उठा के ला रहे हो, कोई भाई स्कैनर उठा के ला रहा है, कोई अपने बुक उठा के ला, बिल्कुल भी नहीं। सबसे पहले जो आपने पढ़ लिया है ना, आपके पास नोट्स होंगे, कीप रिवाइजिंग दोज नोट्स, ठीक है। जो आपने पढ़ लिया उसको कंटिन्यूस करना, उसको कंटिन्यूस करते रहो आप, ठीक है। कोई भी नई चीज मत उठाना, प्रॉब्लम आ जाएगी आप लोगों को। कोई ऐसा क्वेश्चन दिख गया जो आप लोगों के माइंड में आ नहीं रहा तो आप बिल्कुल कॉन्फिडेंस लूज कर दोगे। जो आपको दो तीन चार छह महीने तैयारी करो ना, वो आपकी बेकार हो जाएगी फिर।
यहाँ पे बिल्कुल भी कॉन्फिडेंस डाउन नहीं करना है, इंक्रीज करना अपना कॉन्फिडेंस, बिल्कुल बूस्ट रखना है अपने आप को, ठीक है। एग्जामिनेशन बहुत नजदीक है तो ध्यान सुनना। ये कर लिया आपने रिवाइज ऐसे तरीके। अब आता है भाई हम रिवाइज कर रहे हैं तो किस वे में रिवाइज करना चाहिए। देखो रिवाइज करोगे आप ए बी सी एनालिसिस। भाई ये क्या होता है A B C analysis? A B C analysis ये होता है जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है ना, हम पहले वो करते हैं। ऐसे चैप्टर जो कि वेटेज ज्यादा रहता है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो बार बार आते रहते हैं, जो पास्ट ईयर पेपर्स में आ, आ चुके हैं, तो उनको आप लोगों को सबसे पहले करना है, ठीक है। उसके बाद आता है भाई ये क्वेश्चन है मुझे बार बार देखने को मिलता है और ये तो हर बार पूछा जाता है चैप्टर में से, सबसे पहले करोगे। या आता है भाई ये किस में पूछते हैं, किस में पूछते हैं, लेकिन हाँ पूछते जरूर हैं, एक दस एक दो अटेम्प्ट में पूछते जरूर हैं, तो उसको करोगे। अब लास्ट में पूछोगे भाई जो दो चार बार दो तीन बार में एक बार पूछा जाता है, ठीक है। तो आपको सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स अपने रखने हैं ध्यान में, क्या ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है वो आप करोगे। ए बी सी एनालिसिस को बोलते हैं कि जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है उसको पहले करो, उसके बाद लेस इंपॉर्टेंट, लास्ट में बिल्कुल लेस इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये कर लिया मैंने आप लोगों को बताया अपना स्टडी मटेरियल बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है आप लोगों को। अब आता है भाई स्टडी मटेरियल और कौन सा रेफर कर सकते हैं हम, icai का पढ़ रहे हो आप, icai का स्टडी मटेरियल हो गया वही करो डेफिनेटली आप, उसके इलस्ट्रेशन हो गए, एग्जाम्पल्स हो गए, क्वेश्चन दिए होते हैं वहाँ पे, तो बहुत अच्छी चीजें आप लोगों को समझ में आएंगे और वही आपको same as it is question, पूरे सेम नहीं, आप लोगों को पूरा क्वेश्चन जो होते हैं ना उसी तरीके के देखने को मिल जाएंगे आपके एग्जामिनेशन में, ठीक है। अब आती है बात भाई हम राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करें। राइटिंग प्रैक्टिस जरूरी रहती है क्या एग्जामिनेशन में ना, तीन घंटा लिखना रहता है और पेपर कंप्लीट नहीं होता स्टूडेंट्स का। जो सबसे बड़े फेल होते हैं ना भाई, फेल क्यों होते हैं, प्रॉब्लम ये रहता है आप साठ मार्क्स का कंप्लीट करके आओगे, you expect कि आपके पचास मार्क्स आ जाएंगे साठ में से, नहीं ना, आप सौ मार्क्स का कंप्लीट करो तब आपके फिफ्टी फाइव सिक्सटी सेवेंटी आते हैं। अगर आप साठ सत्तर मार्क्स का करके आओगे तो हो सकता है चालीस भी ना आए। तो सबसे पहले आपको आपको माइंड में पूरा सेव करके जाना है, भाई मैं एग्जाम में लिखने जा रहा हूँ, तीन घंटे पूरा लिखना है पेपर, चाहे कुछ हो जाए। अब भाई कुछ आ नहीं रहा है तो अरे कुछ तो रेलिवेंट आता होगा, आपने पढ़ा है ना, कुछ तो रेलिवेंट आता होगा ना, कुछ ना कुछ लिख के आना, लेकिन लिख के जरूर आना, छोड़ना नहीं बिल्कुल भी, ठीक है। तो कुछ ना कुछ लिख के जरूर आना है, ऐसा मत करना इरेलीवेंट लिख दो, प्रोविजन से रिलेटेड लिखना, लेकिन लिखना जरूर है। अब आती है भाई कि हम तीन घंटे में लिखेंगे, ठीक है। अब लिखेंगे कैसे, इसके राइटिंग प्रैक्टिस बताता हूँ ना। तो राइटिंग प्रैक्टिस आप लोगों को करना बहुत जरूरी है। एग्जामिनेशन से पहले आप लोगों को लिख लिख के देखना अपने आंसर जो होते हैं, ठीक है, उसको बहुत अच्छे से करोगे। अब आती है भाई हम एग्जामिनेशन देने चले गए, प्रेजेंटेशन कैसे देनी है, क्या कुछ भी उठा के कर दें, फर्स्ट का सी कर दें, फिर सेकंड का डी कर दें, फिर सिक्स का ए कर दें, ऐसे कर दें चलेगा क्या? नहीं जी, ध्यान से सुनना। माइंडसेट होता है हर एक चेकर का, जो भी कॉपी चेक कर रहा होता है, आप भी खुद को अपने आप को रखो देखोगे ना कि आपको एक कॉपी ऐसी इसमें one A B C D लिखा हुआ है, two A B C D लिखा हुआ है, three A B C D लिखा हुआ है, और आपके पास दूसरी कॉपी आ रही है जिसका सिक्स का ए, फिर वन का डी, टू का सी, फिर फोर्थ का बी। अगर ऐसा आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे यार ये क्या लिखना चाह रहा है, इसका मतलब इसको आता ही नहीं है, तभी ऐसे उल्टे नीचे कर रहा है। तो जितनी कोशिश हो, हो सके ना सीक्वेंस में क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करना। भाई ऐसा हो सकता है कि मुझे फर्स्ट नहीं आ रहा तो क्या मैं सेकंड का स्टार्ट कर दूं? बिल्कुल ऐसे कर सकते हो भाई। अगर मैं सेकंड के बाद थर्ड करूं फिर वन करूं, ऐसे कर सकते हो। लेकिन आप ना ये मत करना कि आपने क्वेश्चन उठाया उसका ए किया फिर दूसरे क्वेश्चन का सी किया। अगर कोई आप क्वेश्चन उठा रहे हो तो उसके सारे सब पार्ट करके जाना। ऐसा मत करना कुछ भी आपने उठा लिया क्वेश्चन और उसका ए कर दिया फिर दूसरे क्वेश्चन उठाया उसका सी कर दिया, नहीं। कोई क्वेश्चन उठा रहे हो तो उसका आपको सारे पार्ट कंप्लीट करने हैं, ए बी सी डी जितने दे रखे होते हैं, ठीक है, ऐसे करके आना। फिर आता भाई अब ये बताओ कि हमें लाइन वगैरह कुछ ड्रॉ करनी रहती है, अंडरलाइन करना रहता है क्या? बिल्कुल, आपके जो भी इंपॉर्टेंट केस लॉ हो गए, आपके टेक्निकल वर्ड्स हो गए, लीगल वर्ड्स हो गए, वो आपको बिल्कुल अंडरलाइन करके आने हैं, ठीक है। कोई आपको सेक्शन से याद आ रहा है, प्रोविजन याद आ रहा है, बिल्कुल उसको लिख के आना है, इस पर सेक्शन दीजिए, जो भी आपका सेक्शन है, ठीक है, वो लिख के आना बिल्कुल आंसर में। आपको केस स्टडी आई थी, केस स्टडी का फॉर्मेट आपको बताइए आप, ठीक है, प्रोविजन लिखोगे, फैक्ट लिखोगे, कंक्लूजन लिखोगे, इस तरीके से लिख के आना। कंक्लूजन में तो आप लास्ट में ऐसे लिखते हो in light of the above provision, जो भी आप डिस्कस कर रहे होते हैं ना प्रोविजन में, लास्ट में लिख के आओगे in light of the above provision. तो बिल्कुल इस तरीके से लिखोगे और अपनी काटा पीटी बिल्कुल भी मत करना। जो आपने एग्जाम अब तक किया है ना स्कूल वगैरह में, भाई काटा पीटी कर देते हैं, ये भाई ऐसे कर लिया, मैं कलर कर देते हैं, हम बिल्कुल डिजाइन बना के आ जाते हैं, बिल्कुल चार पांच पेन इस्तेमाल करते हैं, कर देंगे, ऐसा मत करना। सिंपल सोबर रखना, नीट एंड क्लीन रखना, बस इतना रखना कि सामने वाले को जो चेक कर रहा है उसकी समझ में आ जाए और उसको देख के ना दिमाग खराब नहीं हो, यार क्या लिख दिया, काटा पीटी हो रही समझ में नहीं आया उसको, मतलब ऐसा जूम करके देखना नहीं पड़े यार क्या लिखना है, ऐसा नहीं, ठीक है। तो बिल्कुल जब भी आप लिखो अपनी कॉपी में तो इस तरीके से लिखना भाई सामने वाला जो इंसान है उसका देख के मूड अच्छा हो, आपका खराब नहीं हो, ठीक है। पता चला आपकी कॉपी में काटा पीटी हो रखी है, कभी आप इधर से काट रहे हो, कभी उधर से काट रहे हो, तो काटा पीटी बिल्कुल भी मत करना आप, ठीक है। स्केल लेके जाओगे, एक छोटा स्केल लेके जाना, बड़ा स्केल लेके जाना, भाई दो स्केल क्यों, छोटा स्केल जब आपके आंसर के अंदर जो टेक्निकल वर्ड्स आते हैं ना उसको अंडरलाइन करने के लिए, और लास्ट में एक बड़ा स्केल लेके जाना जिसमें क्या होता है आपके आंसर कंप्लीट हो जाता है ना लास्ट में, जब आपका पूरा कंप्लीट हो गया पेपर, आपके पाँच दस मिनट बचे हैं, उसमें क्या करोगे आप, जब भी आपका आंसर कंप्लीट होता है ना न्यू पेज से स्टार्ट करना, सेकंड वाला जो आपका आंसर होता है, तो एक अंडरलाइन कर दिया ना भाई कि यहाँ पे मेरा ये जो आंसर है कंप्लीट हो चुका है, तो वहाँ पे अंडरलाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी रहता है, ठीक है। जिससे क्या रहता है प्रेजेंटेशन में बात आती है कि सामने वाला खुश हो जाता है, हाँ भाई इसका यार वन का ये बिल्कुल अलग है, वन का बीस नहीं किया ये बिल्कुल अलग है, उसे जरा सी भी प्रॉब्लम नहीं आने देनी है। जितना आप अपनी प्यार करते हैं ना किसी से, किससे प्यार करते हो सबसे ज्यादा, तो उसके प्यार करो भाई, सामने वाले को बिल्कुल दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जब चाहते हो ना भाई मैं जिससे प्यार करता हूँ उसको बिल्कुल परेशानी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे ऐसे ही बिल्कुल जो चेक कर रहा है ना आपकी कॉपी उसको परेशानी नहीं होनी चाहिए आपकी कॉपी देख के बिल्कुल भी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको प्रेजेंटेशन देनी है, तीन घंटे डटे रहना। क्वेश्चन आए, देखो कभी कभी ऐसा होगा कि पूरा क्वेश्चन आप लोगों का ऐसा नहीं है पूरा क्वेश्चन पेपर आता हो, ऐसा प्रोफेशनल एग्जामिनेशन, तो कभी कभी ऐसा होता है भाई दस मार्क्स का नहीं आ रहा, पंद्रह मार्क्स का नहीं आ रहा, भाई ये दो तीन क्वेश्चन तो मुझे आ नहीं रहे बिल्कुल भी, तो उस केस में जरा सा भी घबराना नहीं है, आपको सत्तर मार्क्स तो आता होगा, साठ मार्क्स तो आता होगा ना, वो पहले करना, ठीक है। और आप लोगों के माइंड में एक चीज़ फिर से कह रहा हूँ मैं, सेव करके जाना बिल्कुल एग्जामिनेशन में एंटर होने पहले, एंटर होने से पहले हॉल में कि पूरा पेपर कंप्लीट करके आना एट एनी कॉस्ट, ठीक है। और आप लोग बताइए मुझे आपका कैसा रहा पेपर, और कमेंट सेक्शन में कमेंट करना कैसी लगी स्ट्रेटजी, और आप लोग और चाहते हैं कि सब्जेक्ट पे पर्टिकुलर स्ट्रेटजी चाहते हैं तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और सब्सक्राइब करना चैनल को, शेयर कर दो दोस्तों में, इसका एग्जामिनेशन है जून ट्वेंटी फोर में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, tata bye, see you later, all the all the best for the examination guys, tata bye, see you later. Share कर दो दोस्तों में, सब्सक्राइब करते हैं, लाइक करना वीडियो को, tata bye, see you later, all the best for the examination.